हेलो एवरीवन, मैं हूं चंदन, स्वागत है आपका अपने चैनल हिंदी जानकारी में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो है Facebook Ka Status Download कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। किसी का भी स्टेटस हो आप बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। यदि आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल होना चाहिए, जिसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एप्लीकेशन के इंस्टॉल हो जाने के बाद आप सिंपल ही उसको ओपन करें। जैसे ही ओपन कीजिएगा आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है दिखाई देगा। आपको यहाँ पर जो है सिंपल से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपके सामने जो है फेसबुक का एक फेसबुक लिखा हुआ आपके सामने जो है एक इंटरफेस नज़र आएगा। आपको ऊपर में मोबाइल नंबर या फिर ईमेल एड्रेस और नीचे पासवर्ड देकर लॉगिन करना है। फेसबुक आईडी जो आपका होता है यहाँ पे देकर लॉगिन करना है, या फिर यदि आपने अभी तक आईडी नहीं बनाया है तो आप यहाँ से जो है क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करके आप नया अकाउंट खोल लें। तो मैं जो है यहाँ से फेसबुक में जो है अपना आईडी जो है लॉगिन करता हूँ। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन होंगे तो आपके सामने जो है फेसबुक में आपका जिस तरह दिखता है आपको भी यहाँ पे वैसे ही दिखाई देने लगेगा। आपको यहाँ पे जस्ट ऊपर में आपका प्रोफाइल पिक्चर मिलेगा और जस्ट नीचे में ही आपको स्टोरी जो है दिखाई देने लगेंगी। आप जो है यहाँ पर जिस भी स्टेटस को डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर आप सिंपल ही क्लिक कीजिएगा। जैसे ही उस स्टेटस पे क्लिक कीजिएगा और वीडियो जो है उस पर प्ले होगा वीडियो, तो आपको जो है नीचे में आपको दो ऑप्शंस मिलेंगी, स्ट्रीम वीडियो और डाउनलोड वीडियो। आपको सिंपल ही इस डाउनलोड वीडियो पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस ऑप्शन वाले पे क्लिक कीजिएगा तो आपका वीडियो जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आप यहाँ से जो है ऊपर की ओर से जो है अपना नोटिफिकेशन के तौर पे आप देख सकते हैं। तो अब आप जो है फेसबुक पर किसी का भी स्टेटस जो है डाउनलोड कर पाएंगे। यदि आप अपने मोबाइल फ़ोन का यूज करके आधार कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। यदि आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट करें। इसी तरह की जानकारी पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।